नमस्कार दोस्तों, Star IQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 5 जून और 5 जून 2021 के haryana current Affair इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। Star IQ channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। प्यारे बच्चों, अगर आप मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप लोग मेरा Telegram channel Star IQ Education है, इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इस पर्टिकुलर लेक्चर का PDF आपको मेरी एप्लीकेशन पे मिलेगा, Star IQ Education के नेम से ही प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है। unacademy पे पढ़ना चाहते हो तो किसने मना किया है, बिल्कुल पढ़िएगा। Star IQ unlock code है, इसे आप लोग यूज कीजिएगा और जिससे आप लोगों को सभी क्लासेस फ्री में दिखेगी। डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे प्रोफाइल लिंक पे क्लिक करके मुझे unacademy पे फॉलो भी अवश्य करिएगा। कल आपसे सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा। जो खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक के लिए चयनित हुए हैं उन्हें हाल ही में हरियाणा सरकार ने कितनी राशि देने की घोषणा की है। तो आप लोगों को मैंने पहले पढ़ाया था कि पहले तो क्या होता था कि ओलंपिक में कोई भी मेडल ना जीते फिर भी उसे 15 लाख रुपए दिए जाते थे। हालांकि वो बात तो अब भी है, लेकिन वो ओलंपिक होने के बाद में। अब ऐसा हो रहा है कि ओलंपिक में जो सिलेक्ट हो गया उसे भी 5 लाख रुपए दिए जाएंगे ताकि भाई वो ठीक ढंग से तैयारी वगैरह कर ले, खाना पीना अच्छे ठीक ढंग से कर ले। तो चलिए आज के करंट अफेयर स्टार्ट करता हूं मैं। शुरू करने से पहले आप लोगों को मैं ये कहना चाहता हूं, आज का वीडियो थोड़ा सा लेट मिल रहा है आप लोगों को, ठीक है। मुझे अपनी मम्मी के साथ में कहीं बाहर जाना पड़ा था तो वो ज़्यादा ज़रूरी था मेरे लिए, तो मैं वहाँ पे गया और आपका ये वीडियो है। आज का वीडियो थोड़ा शॉर्ट है बट मीनिंगफुल बहुत ज़्यादा है, तो आप ज़्यादा पैनिक मत होइएगा। और देखो मुझे ना कई बच्चे ऐसे कमेंट करते हुए दिखे थे, हालांकि मैं ऐसे कमेंट को इग्नोर कर देता हूं या डिलीट कर देता हूं, ठीक है, क्योंकि वो कोई कमेंट मुझे काम का लगता नहीं है। आपको भी मैं कहता हूं कोई आपका वैल्यूएबल कमेंट दिखता है तो ही रखता हूं, अदरवाइज आपका कमेंट वहां रहता ही नहीं है। चंद मिनटों के बाद में ही उसे मेरी टेक्निकल टीम उड़ा देती है। देखिएगा, सबसे पहली तो बात यह है कि किसी ने कमेंट करा गुरुजी 7 क्वेश्चन क्यों बनाते हो, 8 क्यों बनाते हो, 9 क्यों बनाते हो, पूरे 10 बनाया करो। भाई कोई ऐसा थोड़ा ना कि रेड लाइन खींच दिया आपने कि 10 ही बनाने हैं। जब तक 10 क्वेश्चन मिलते हैं तो मुझे भी बड़ी खुशी होती है, 10 नहीं मैं 12 बना दूं, 15 बना दूं। लेकिन क्योंकि सिचुएशन फिलहाल मेरे प्यारे बच्चों कुछ ऐसी है कि न्यूज केवल और केवल कोविड-19 से जुड़ी हुई है, या तो ऑक्सीमीटर है, या तो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर है, या ऑक्सीजन की कमी है, या ब्लैक फंगस है, या व्हाइट फंगस है, और या फिर बची खुची न्यूज कुछ ऐसी है कि दो प्रेमी जोड़े फरार हो गए, या नहर में कूद के जान दे दी, या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की लड़ाई होगी, बॉयफ्रेंड ने वीडियो बना के गर्लफ्रेंड के सामने फांसी का फंदा लगा लिया। न्यूज तो ये है। अब इनका तो मैं करंट अफेयर बनाने से रहा यार, ठीक है। तो इस करके क्या करता हूं, जितने भी मीनिंगफुल, जितना मुझे लगता है कि भाई क्वेश्चन आपके रिटन एग्जाम में या आपके इंटरव्यू में, इन दोनों को अगर कवर कर रहा है कोई या आपके लिए जानना बहुत जरूरी है, उसको तो मैं आपके करंट अफेयर में कवर कर देता हूं।
आप घबराइए मत, कोई भी चीज ऐसी छूटती नहीं है haryana current Affair में। ऐसा मैं आपके साथ दिल से विश्वास दिलाता हूं यार। मैं रोज का, मैं आपको सच बताता हूं, तकरीबन तकरीबन मेरे 3 से 4 घंटे, ये मिनिमम है यार, मैं सच बता रहा हूं, मेरे 24 घंटों में से 4-5 घंटे जो है ना haryana current Affair पे जाते हैं स्पेशली। तो आप सोच लो कि ये छूट कैसे सकता है। अच्छा मान लो कोई क्वेश्चन छूट भी गया तो भाई मंथली वीडियो आती है, आप सभी को बच्चों को पता है, मैं मंथली वीडियो में कवर कर देता हूं उनको। फिर भी कोई चीज छूट गई कोई बड़ी बात नहीं है। मैं ना क्या करता हूं, मैं 3 महीने की, 4 महीने की, 5 महीने की, 6 महीने की, साल की, ऐसे इकट्ठे इकट्ठे वीडियो बनाता हूं। मेरे हिसाब से मंथली वीडियो में कुछ छूटता नहीं है, सब कुछ कवर हो जाता है, लेकिन फिर भी कुछ छूट जाए तो वो अपने आप कवर होता है। जैसे अभी रिसेंटली कल नहीं परसों 7 जून को जो है ना, जनवरी से लेके और आपका मई तक के 5 महीने होते हैं हरियाणा के, जनवरी से मई तक के 5 महीने के haryana current Affair की एक लाइव क्लास है शाम को 7 बजे, देख लीजिएगा, रिवीजन हो जाएगा आपका। जिन्होंने रोज देखी है, जिन्होंने नहीं देखी तो उनका कंप्लीट तरीके से तैयार हो जाएगा डेटा। तो आप पैनिक मत होइए यार, विश्वास कीजिए। आपको देखो विश्वास करना पड़ेगा टीचर पे, ठीक है। जब तक विश्वास नहीं करोगे तब तक कोई फायदा नहीं। अगर विश्वास करना ही नहीं है, अपनी ही चलानी है, तो फिर भाग जाओ यहां से। फिर यहाँ आपका और मेरा कोई सिंक्रोनाइजेशन है ही नहीं। मेरा वही स्टूडेंट बन सकता है जिसको मेरे पे ट्रस्ट है या अपने टीचर पे ट्रस्ट है, क्योंकि एक टीचर आपका बुरा कैसे चाह सकता है यार, चांस ही नहीं। अगर इतना ही बुरा चाहना होता तो क्यों ये वीडियोस बनानी, क्यों इतना मत्था मारना। कोई ब्राह्मण देवता ने थोड़ा ना बताया कि 4 घंटे आप इस पे बैठो, ठीक है ना। तो आप समझ रहे होंगे मेरी बात, समझदार बच्चे हैं तो करके मैं ये 2 मिनट बात बोली है, वरना ना भी बोलता। आप करंट अफेयर का सारा काम मेरे ऊपर छोड़ दीजिएगा, haryana current Affair का सारा काम आप बिल्कुल पैनिक, बिल्कुल टेंशन ना लीजिएगा, मैं हूं ना आपके साथ में। करंट अफेयर अच्छे तरीके से आपके कवर करवा दूंगा my dear, ठीक है। तो चलो अब पढ़ लेते हैं हम लोग, बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे हो आप लोग, ठीक है। हरियाणा में हर गांव में किस नाम से पौधारोपण होगा? तो अब देखो हरियाणा में हर गांव के अंदर पौधारोपण होगा और इस का नाम जो है वो होगा पंचवटी। पंचवटी के नाम से जो है हरियाणा के अंदर हर गांव में पौधारोपण होगा। बी ऑप्शन ठीक होगा। मैं आपको सबसे पहले तो यही बता देना चाहता हूं कि 5 जून को जो है वो मनाया जाता है क्या, विश्व पर्यावरण दिवस, यानी कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। और विश्व पर्यावरण दिवस से संबंधित क्या है कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट और बहुत सारी योजनाओं के साथ में जो है आज का दिन सेलिब्रेट किया गया था हरियाणा के अंदर। ये जो क्वेश्चन आपको आज दिख रहे हैं बहुत ही ज्यादा मीनिंगफुल हो सकते हैं आपके किसी भी पेपर के लिए। आप इस क्वेश्चन का थोड़ा और ज्यादा एक्सप्लेनेशन जान पाएंगे, एक बार दूसरा और पढ़िएगा। विश्व पर्यावरण दिवस पर वृक्षों के संवर्धन, संरक्षण, रोपण को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा सरकार ने कितनी महत्वपूर्ण योजनाएं आरंभ की है? वाह, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको याद करना होगा। मतलब यूं समझिएगा कि 100 क्वेश्चनों पे भारी पड़ने वाला क्वेश्चन है। योजनाओं से संबंधित आपके पेपर में सवाल आते हैं और दूसरी बात है योजनाओं के नाम भी पूछे जाते हैं। तो देखिएगा ये योजना प्यारे बच्चों 4 स्टार्ट की है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन ठीक है। और 4 योजनाओं के नाम हमें पता होना चाहिए सर। पहली योजना है प्राण वायु देवता पेंशन योजना।
दूसरी योजना का नाम है करनाल में ऑक्सीवन, तीसरी योजना का नाम है पंचकुला में ऑक्सीवन और चौथी योजना का नाम है हरियाणा में पंचवटी पौधारोपण। यानी कि ये चार योजनाएं हैं भाई। अब देखिएगा चार योजनाओं से संबंधित इस स्लाइड का तो स्क्रीनशॉट आपका बनता ही बनता है, क्योंकि इसका विस्तार है जो आपने क्वेश्चन पढ़े हैं उनका। एक साल में हरियाणा ने टारगेट रखा है 3 करोड़ पौधे लगाने का। पहला तो सीधा ही छोटा सा सवाल ये बन सकता था, अलग से हालांकि नहीं बनाया मैंने, लेकिन अगर बने तो कुछ ऐसा बनेगा कि हरियाणा का एक साल में कितने पौधे लगाने का टारगेट रखा गया है, तो आपका जवाब रहेगा, लक्ष्य रहेगा 3 करोड़ का, 3 करोड़ पौधों का। हर गांव में पंचवटी के नाम से पौधारोपण होगा। इसका तो मैंने अलग से सेपरेट क्वेश्चन बना के आपको दिखाया क्योंकि ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर गांव में किस नाम से पौधारोपण होगा, पंचवटी के नाम से। पंचायत की 8 लाख एकड़ भूमि के 10% पर जो है वो पौधारोपण होगा। मतलब यूं है कि हरियाणा के अंदर जो पंचायतों की भूमि है वो है भाई 8 लाख, ठीक है, और इस 8 लाख टोटल जमीन का 10% एरिया जो है ना वो स्पेशली पौधारोपण के लिए रिजर्व किया गया है। ये भी अलग से क्वेश्चन बन सकता था, मतलब यूं समझिएगा ये एक क्वेश्चन नहीं 100 क्वेश्चनों पे भारी पड़ने वाला सवाल सा समझिएगा, क्योंकि इसमें कई सारे छोटे छोटे सवाल निकल रहे हैं आपके। तो आपसे सवाल पूछ लिया जाए कि पंचायत की कितने लाख एकड़ भूमि है, तो आपका जवाब रहेगा 8 लाख एकड़ रहेगा। हरियाणा सरकार ने 5 जून को कितने प्रतिशत भूमि पे पौधारोपण करने का लक्ष्य रखा था, आपका जवाब क्या रहेगा, फिर 10% का रहेगा। अच्छा जी, 75 साल से ऊपर के वृक्ष के रख रखाव के लिए 2500 रुपए प्रति वर्ष प्राण वायु देवता पेंशन योजना। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको मेरे से डेली करंट अफेयर पढ़ने की आदत है ना, तो आप लोगों को कुछ अपने आप ये लाइन पढ़ते याद आ गया होगा। याद आया है बताओ मुझे, सच सच बताना कमेंट में लिख के कि याद आया है क्या आपको? क्या याद आया आपको? मैंने कहा था कि हरियाणा में किसकी योजना, किससे संबंधित योजना शुरू करने का प्लान बनाया है, और वो थी पुराने पेड़ों से संबंधित योजना। याद करो मैंने कहा था जो पेड़ 70 से 100 साल के बीच का हो चुका है या 70 साल से ऊपर का पेड़ हो चुका है उसको इस योजना में शामिल किया जाएगा। जिस मालिक के खेत में वो पेड़ है उसको ये पेंशन के पैसे मिलेंगे, पंचायत का है तो पंचायत को पैसे मिलेंगे, लेकिन पैसे कितने मिलेंगे ये उस टाइम डिसाइड नहीं था, मैंने ये भी कहा था। अब इस योजना का नाम भी आ गया, इस पैसों का भी नाम आ गया। पैसों का नाम कितना आया अभी? 2500 रुपए दिए जाएंगे हर साल। और जो है ना प्राण वायु देवता पेंशन योजना है, ये पुराने पेड़ों से संबंधित। बहुत इंपॉर्टेंट, आपसे सवाल पूछा जाए हरियाणा में पुराने पेड़ों से संबंधित योजना का नाम बताओ, तो आंसर रहेगा प्राण वायु देवता पेंशन योजना। आपसे सवाल पूछ लिया जाए कि प्राण वायु देवता पेंशन योजना के तहत कितने रुपए दिए जाते हैं, तो आप आंसर दे दीजिएगा 2500 रुपए दिए जाते हैं, बात ही खत्म।
सभी शहरों में, हरियाणा के जितने भी सिटी हैं उनमें 5 से 100 एकड़ तक की भूमि पे लगाए जाएंगे ऑक्सीवन के नाम से पेड़ पौधे। ऑक्सीवन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अलग से इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चन भी मैंने एक सेपरेट बना रखा है, अभी पढ़ाऊंगा आपको मैं, ठीक है। चलो पहले पढ़ा देता हूं, ठीक है। ये पढ़िए आप लोग। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर हरियाणा के किस जिले में ऑक्सीवन का शिलान्यास किया गया है? देखो शुरुआत जो हुई है, सबसे पहले ध्यान रखिएगा हरियाणा में ऑक्सीवन पंचकुला और करनाल इन दोनों में ही है, लेकिन शुरुआत पहला आपको याद रखना है, पहला मेरे प्यारे बच्चों पंचकुला है, ए ऑप्शन, और दूसरा कौन सा होगा फिर, दूसरा है करनाल। अब बोथ का ऑप्शन यहाँ पे दिया नहीं है तो बोथ का ऑप्शन नहीं है इस केस में, आप लोग पंचकुला लगाइएगा। देखो मैंने जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन डिजाइन किया है, बोथ का ऑप्शन नहीं है तो पंचकुला लगाइएगा, बोथ का ऑप्शन है तो पंचकुला करनाल बिल्कुल लगाइए, दोनों कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि सभी शहरों में 5 से 100 एकड़ तक की भूमि पे जो है ना वो क्या लगाए जाएंगे, ऑक्सीवन लगाए जाएंगे, ऑक्सीवन के नाम से पेड़ लगाए जाएंगे। एग्रो फॉरेस्ट्री करने वाले किसानों को 3 वर्ष तक दी जाएगी 10,000 रुपए की प्रोत्साहन राशि। अब क्या है सर ये एग्रो फॉरेस्ट करने वाली, मतलब कहने का मतलब है कि आप बागवानी करने वाले, खेती तो कर रहे हैं लेकिन बागवानी वाली खेती जो कर रहे हैं, ऐसे किसानों को 3 साल तक दी जाएगी 10,000 रुपए की प्रोत्साहन राशि। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो मेरे हिसाब से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लें, इसको याद करें, इसमें कई पॉइंट है, ये सारी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। कितने करोड़ पौधे, 3 करोड़ पौधे, हर मतलब गांव में किस नाम से पौधारोपण होगा, पंचवटी के कितने लाख एकड़ भूमि है पंचायतों की, 8 लाख, कितने परसेंट पे पौधारोपण होगा, 10% पे होने वाला है। पुराने पेड़ों से संबंधित कौन सी योजना है, प्राण वायु देवता योजना, कितने साल से ऊपर, 75 साल से ऊपर। हालांकि उस टाइम पे 70 साल से ऊपर कहा गया था, लेकिन अब इसे फिक्स 75 साल से ऊपर कहा है, तो आप 75 ही याद रखिएगा। और रख रखाव के लिए कितने पैसे दिए जाएंगे, 2,500 रुपए दिए जाएंगे। शहर जितने भी हरियाणा के उतने उसके कितनी एकड़ भूमि पे पौधे लगाए जाएंगे, 5 से 100 एकड़। उनका नाम क्या होगा, ऑक्सीवन होगा। हरियाणा में पहला ऑक्सीवन का शिलान्यास किस जिले से हुआ है, पंचकुला। दूसरा कौन सा है, करनाल का, ठीक है जी। अच्छा, एग्रो फॉरेस्ट्री करने वाले किसान है उनको 3 साल तक कितने रुपए मिलेंगे, 10,000 प्रोत्साहन राशि। याद कर लेना, एक में ही 10 सवाल छुपे हुए हैं, ठीक है ना। जो चिल्लाते हैं ना नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे, ये भी हो वो भी हो वो भी हो, ठीक है ना। क्वेश्चन की क्वालिटी समझने का प्रयास किया करो। अगर देखो इस चैनल पे बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो जेन्युइनली बड़े समझदार है, बहुत समझदार हैं, जेन्युइनली मैं उनके दिल से तारीफ करता हूं, पढ़ता हूं तब, ठीक है। उनके कमेंट भी या उनके जो पढ़ने का वे भी है वो बड़ा गजब का है। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो यूं ही आलतू फालतू उधर से उधर से चक्कर काट जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग उनके चक्करों में तो खैर बिल्कुल ना पड़िए। तो इस क्वेश्चन का तो मतलब समझ ही गए आप लोग, बहुत अच्छी बात है।
विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पे करनाल और पंचकुला में तो हो ही गया आपका ये सारी चीजें। एक पॉइंट और याद करना आपको, कुरुक्षेत्र तीर्थ के 134 स्थलों पर पंचवटी पौधारोपण जो है ना, पंचवटी पौधारोपण, इस परियोजनाओं का भी शिलान्यास किया गया है और शुभारंभ किया गया है, ठीक है जी। इस पॉइंट को आप याद रखना, ये खट्टर साहब है, ठीक है जी, तो जानते ही हो आप लोग। ऑक्सीवन पंचकुला का शिलान्यास कर दिया गया है, ठीक है जी। प्राण वायु देवता पेंशन योजना का भी शुरुआत किया गया है, ठीक है। कुरुक्षेत्र में 134 तीर्थ स्थलों का पंचवटी रोपण का शुभारंभ किया गया है जी। हर जिले में ऑक्सीजन पार्क बनेगा, ये तो आपको बता ही दिया मैंने। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िए, हरियाणा में किसानों व खेतीहर मजदूरों के लिए कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है? बहुत इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन हो जाएगा। हरियाणा में किसानों और खेतीहर मजदूरों के लिए जो है ना, इस योजना का नाम क्या है जी? इसका नाम है जीवन सुरक्षा योजना। बी ऑप्शन ठीक रहेगा इसका। अगर कोई किसान या खेतीहर मजदूर की दुर्घटना में, मतलब किसान की या खेतीहर मजदूर की दुर्घटना में मौत हो जाती है, तो उसको हरियाणा सरकार जो है ना आर्थिक सहायता कितनी देगी? मृत्यु होने पे 5 लाख रुपए, ठीक है। रीढ़ की हड्डी टूट जाए तो 2.5 लाख रुपए, दो अंग कोई भंग हो जाए या गंभीर चोट लग जाए 1,87,500 रुपए, एक अंग भंग हो जाए तो 1,25,000 रुपए, पूरी उंगली कटने पे 75,000 रुपए, आंशिक उंगली थोड़ी कटने पे 37,000 रुपए हरियाणा सरकार देगी। इस बात को आप याद रखिएगा। कोई मजदूर वगैरह ये जोखिम ज्यादा में रहते हैं तो इस करके ही याद रखना आप लोग इन्हें। और हरियाणा सरकार ने सरसों के तेल के एवज में 250 रुपए की सब्सिडी राशि जो है वो अंत्योदय योजना और बीपीएल वाले जो है ना इनके जैसे एएवाई और बीपीएल परिवारों के खातों में सीधे ट्रांसफर करने का फैसला किया। आप सभी को पता है हरियाणा के अंदर 1-1.5 महीने आने वाले 2-3 महीने के अंदर जो है तेल की उपलब्धता नहीं के बराबर है। एक महीने के लिए सरकार ने ऑफिशियली कहा है। तो सरकार ने क्या किया, इसके एवज में 250 रुपए सब्सिडी देने का घोषणा कर दी। अच्छा, इस योजना का लाभ हरियाणा में कितने लाख परिवारों को मिलेगा भाई? तो इस योजना का लाभ हरियाणा में 11 लाख परिवारों को मिलेगा। इस बात को भी आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। हरियाणा आपको मैं बता देता हूं कि गरीब परिवारों को जो है ना तकरीबन जो है ना 11.5 लाख के आसपास गरीब परिवार टोटल आप कहिएगा, इनको जो है 20 रुपए पर लीटर की दर के हिसाब से राशन कार्ड पे जो है 2 लीटर तेल उपलब्ध करवाती है और इसके लिए सरकार 250 रुपए जो है अब दे रही है सब्सिडी के रूप में। तो ठीक है बेटा, इतने क्वेश्चन हैं आज के आपके लिए, शॉर्ट वीडियो बट बहुत मीनिंगफुल। कल सुबह आपको 6 जून के करंट अफेयर पढ़ाऊंगा, तब तक मुस्कुराते रहना। इस सवाल का जवाब दे देना, एयरटेल के नेटवर्क क्षमता बढ़ाने के लिए हरियाणा में अतिरिक्त कितने मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम लागू किया है, विस्तार से बताना इसके बारे में। Thank you so much प्यारे बच्चों।